जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 18 जुलाई और 19 जुलाई 2023 के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, योग क्या बनेंगे, किन ग्रहों का मिलन होगा या किन ग्रहों की युति होगी जो आपके लिए प्रभावशाली रहेगी, क्या शुभ समय होगा, क्या शुभ तिथि होगी, क्या शुभ रंग होगा, इन सभी चीजों के बारे में आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी मिलेगी। इसके लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और अगर आप आज पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहती हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूंगी इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र, योग और ग्रहों की स्थिति के बारे में। अब 18 जुलाई की अगर बात करें तो ये दिन जो है मंगलवार का दिन है, यानी ये मंगला गौरी व्रत का दिन है। शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि है और पुष्य नक्षत्र रहेगा, जो सभी 27 नक्षत्रों में सर्वश्रेष्ठ नक्षत्र माना जाता है। शुरुआत होगी दिन की हर्षण नाम के योग के साथ, जो कि नाइन थर्टी सेवन तक रहेगा। उसके बाद वज्र नाम का योग बन जाएगा। अब यहाँ एक बहुत अच्छी चीज हुई है कि चंद्रमा जो है अपनी राशि कर्क राशि में है, लेकिन सूर्य भी कर्क राशि में है, मंगल भी कर्क राशि में है और शुक्र भी कर्क राशि में है। इस तरह से चंद्र की राशि में चार ग्रह मौजूद हो गए जो कि चतुर्ग्रही योग बना रहे हैं और कर्क राशि में ये गोचर आपके लिए कई तरह से प्रभावशाली भी रहेंगे और कुछ आपको सावधानियां भी रखनी होंगी। योगों की अगर मैं बात करूं तो इस दिन देखिए बुधादित्य राजयोग भी बना हुआ है और लक्ष्मी नारायण योग भी बना हुआ है। अब 19 जुलाई बुधवार का दिन है, शुक्ल पक्ष की द्वितीय तिथि, पुष्य नक्षत्र सुबह 8 बजे तक है, उसके बाद अश्लेषा नक्षत्र लग जाएगा और सिद्धि नाम का योग बनेगा जिसके स्वामी भगवान गणेश होते हैं। अब चारों ग्रह कर्क राशि में ही मौजूद हैं, चतुर्ग्रही योग आज भी बना हुआ है सूर्य के साथ ही पुनर्वसु नक्षत्र में। बाकी अभिजीत मुहूर्त कोई नहीं है। अब ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। अब इसी के आधार पर जानेंगे कि ये दो दिन आपके लिए कैसे होंगे, क्या आप उपाय कर सकते हैं, क्या आप इस दौरान कुछ खास करके अपने लिए अच्छे रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं। तो पहले 18 जुलाई के बारे में जानेंगे कि 18 जुलाई का दिन आपको किस तरह के प्रभाव देगा। अब स्वास्थ्य के लिहाज से तो देखिए आप बिल्कुल एकदम बेफिक्र हो जाइए, क्योंकि आपका स्वास्थ्य बहुत अच्छा होने वाला है इस दिन 18 जुलाई को। काफ़ी आप एनर्जेटिक खुद को फील कर पाएंगे और साथ में देखिए जब आपका स्वभाव, आपका जो स्वास्थ्य अच्छा होता है तो कहीं ना कहीं जो मन में शरारतें होती हैं उस स्थिति में भी आप होते हैं। छेड़ाखानी करना या फिर शरारती मनोदशा होनी, इस तरह की चीज़ों से आप रूबरू होंगे।
आर्थिक रूप से चीज़ें जो हैं ठीक रहेंगी। आपकी जो अपनी क्षमता है उसको बस सही दिशा में लगा कर रखिए। कोई चिट्ठी, कोई मेल, कोई फ़ोन कॉल, किसी भी तरह का कोई ना कोई ऐसी खबर परिवार में ज़रूर आएगी जो अच्छी खबर होगी, खुशियों की सौगात लाएगी। और जैसे गुलाब और केवड़े की महक को एक साथ महसूस किया जाता है, वैसे ही आप अपनी ज़िंदगी में प्रेम मोहब्बत के नज़रिए से ऐसे ही महकने वाले हैं। बहुत ही ज़्यादा अच्छा आज का दिन तुला राशि के लोगों के लिए होने वाला है। आपके सहयोगी आपको काफ़ी सपोर्ट करते हुए दिखाई देंगे, जो आपके कार्य क्षेत्र में काफ़ी मददगार भी होंगे। आपके पास समय होगा और आप संतुष्टि रहेगी आपको अपने काम से, और संतुष्टि बहुत बड़ी चीज़ होती है। जो व्यक्ति संतुष्ट हो जाए ना अपने काम से, समझ लीजिए वाकई में आप फिर एकदम अलग हैं। शादीशुदा लाइफ की बात करें तो अच्छा है, प्रेम जीवन भी अच्छा बना हुआ है, व्यवसाय करने वाले लोगों के लिए भी अच्छा बना हुआ है। कोई परेशानी चल रही थी तो वहाँ भी हालात जो है वो सुधरते हुए दिखाई देंगे। अब यहाँ कर्क राशि में चंद्रमा की उपस्थिति, साथ में और भी ग्रह जो आपको संतुष्टि भी देंगे, ऊर्जावान भी करें, कराएंगे, क्योंकि ये कहाँ है? ये है आपके दसवें भाव में, कर्म के भाव में चारों ग्रह एक साथ हैं, तो चीजें एकदम सही क्रम में लगेंगी और इस संतुलन को आपको बनाकर रखना है। अगर समय की बात करें कि कौन सा समय आपके लिए इस दिन बहुत ही ज़्यादा शुभ रहेगा, तो दोपहर 12 बजे से शाम को 3 बजे तक कोई भी आप महत्वपूर्ण काम करना चाहते हैं तो उस काम को आप कर सकते हैं। भाग्यशाली रंग इस दिन आपके लिए गुलाबी होने वाला है, पिंक कलर आपके लिए बहुत भाग्यशाली रहेगा। और वैसे ये मंगला गौरी व्रत है, यानी कि मंगलवार का दिन है, जो कि सोमवार के बाद मंगला गौरी व्रत का भी उतना ही महत्व होता है जितना सावन के सोमवार का होता है। किसी भी तरह की परेशानी है, विवाह संबंधी, प्रेम विवाह संबंधी या दाम्पत्य जीवन से जुड़ी हुई कोई भी परेशानी या किसी भी तरह की आपके निजी जीवन से भी, तो हर सुख की प्राप्ति के लिए ये व्रत किया जाता है। माँ गौरी की, यानी माता पार्वती के ही स्वरूप है माँ गौरी, उनकी आराधना की जाती है, उनको श्रृंगार की वस्तुएं भेंट की जाती हैं, तो उसका आशीर्वाद आपको प्राप्त होता है। तो इस चीज़ का करें। अगर आप कोई नया काम शुरू करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, क्योंकि आपको जो सफलता प्राप्त करनी है वो सफलता आपको मिल पाएगी। कई तरह के क्षेत्रों से लाभ होने का योग है। जिन जिन क्षेत्रों से आप जुड़े हुए हैं वहां से लाभ होने का योग भी बना हुआ है और किसी अन्य शहर में आपको यात्रा करने का मौका मिल सकता है, ऐसे शहर में जहां आप आज तक ना गए हों। इस राशि के कुछ लोग घर का नवीनीकरण भी करा सकते हैं, यानी कि घर में कुछ रेनोवेशन का कार्य करा सकते हैं। काफी समय से सोच रहे तो अब उसको आप शुरू कर सकते हैं। आर्थिक स्थिति अच्छी है और व्यापार में बता चुकी हूँ अच्छा है। कुछ मन की मुरादें पूरी हो सकती हैं। जो इस राशि के अविवाहित जातक हैं उनके लिए विवाह के प्रस्ताव आते हुए दिख रहे हैं।
साथ में विदेश यात्रा का भी संयोग बना हुआ है। अगर आप काफ़ी समय से लगे हुए हैं तो उसकी भी जो संभवता है वो बढ़ती जा रही है। अब 19 जुलाई की बात करेंगे कि 19 जुलाई का दिन जो है वो आपके लिए कैसा रहेगा। बुधवार का दिन है, चारों ग्रह एक साथ स्थित हैं और आपके कर्म भाव में है। अब यहाँ क्या है कि आप अपनी जो आपकी जो भावनाएं हैं वो आपकी भावनाएं आपको बड़ा आपको काफ़ी भावुक रखेंगी। कोई भी नया व्यवसाय, कोई भी सह व्यवसाय, यानी कि किसी के साथ मिलकर आप व्यवसाय करना चाहते हैं, शुरू कर सकते हैं। दोनों दिन बहुत अच्छे हैं, जिससे आपको करियर में वृद्धि होगी। देखिए, नया काम जब भी करते हैं उसको जमने में थोड़ा समय तो लगेगा ही लगेगा, लेकिन भविष्य में उससे अच्छे लाभ मिलेंगे जब आप उससे जुड़े रहेंगे तो। और इस समय नए व्यवसाय को जमाने में आपको अपनी रचनात्मकता, कुशलता का प्रयोग करना चाहिए। अपने तरीके से अपने काम को शुरू करने की आपको जद्दोजहद करनी चाहिए। बाकी जो चीज़ें हैं वो ठीक हैं और अनाप शनाप खर्चे खर्चे से बचें, बिना वजह के खर्चे को कर बिल्कुल ना करें। बिजनेस, नौकरी में कुछ आइडियाज़ अच्छे होंगे आपके पास और किसी भी व्यक्ति से वाद विवाद करते समय थोड़ा अपनी वाणी पर भी नियंत्रण आपको रखना होगा। अगर आप अपनी प्रेम का इजहार करना चाहते हैं तो इस दिन को खूबसूरत बना सकते हैं, प्रेम का इजहार कर सकते हैं। आपके कामकाजी जो समय है वो आपका अच्छा रहेगा। बैंक बैलेंस में वृद्धि होती दिख रही है, चाहे थोड़ी हो लेकिन वृद्धि होती हुई दिख रही है। और जो वर्किंग लवर या साथी से मिलने की संभावना बना रहे हैं उनकी संभावनाएं भी बन रही हैं, यानी आप सोच रहे हैं तो संभावनाएं बन रही हैं। आपके प्रेमी का भी पूरा सपोर्ट मिलेगा। जीवन साथी आपका वर्किंग है तो उनके प्रमोशन का योग भी बना हुआ है। बस आपको कॉन्फिडेंट रहते हुए हर कार्य को अंजाम देना है, यानी हर कार्य करने हैं। यात्रा पर जाना चाहते हैं, यात्रा पर जा सकते हैं और मित्रता का हाथ किसी से बढ़ा सकते हैं इस दिन। आपकी जो पॉजिटिव सोच है वो आपको आगे लेकर जाएगी। नए इस दौरान जो नए मित्र आपके बनेंगे वो आपके जीवन में खुशियां लाने वाले होंगे, नए मित्र, तो ये भी एक अच्छी चीज़ है। बाकी देखिए, कर्म क्षेत्र में चार ग्रह मौजूद हैं और साथ में आपकी राशि के स्वामी भी हैं और चंद्र की ये राशि है और चंद्रदेव भी मौजूद हैं, तो सफ़ेद चीज़ का दान करना अच्छा रहेगा जो काफ़ी अनुकूलता आपके जीवन में लेकर आएगा। और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।